दोस्तों नमस्कार, मैं उत्कर्ष द्विवेदी स्वागत करता हूं आपका टीसीएस जय हो में। दोस्तों आज मैं एक बहुत ही आवश्यक सूचना आपको देना चाहता हूं, जो न सिर्फ यूपी पीसीएस मुख्य परीक्षा 2017 से संबंधित छात्रों के लिए है, अपितु यूपी पीएससी अर्थात Uttar Pradesh public service commission की जितनी भी परीक्षाएं हैं आयोजित होती हैं, उनसे उनकी तैयारी करने वाली, उनसे जुड़े हर व्यक्ति के लिए यह सूचना बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान से सुनिए। यूपी पीसीएस मुख्य परीक्षा 2017 से जो लोग जुड़े हैं बहुत ही व्यथित, बहुत ही चिंतित हैं। कोई न कोई नया मैसेज एक न एक दिन आ जा रहा है फेसबुक पे, अन्य ग्रुप्स पे, अन्य सोशल मीडिया पे, जिसकी वजह से लोग चिंतित हो जा रहे हैं, उनकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है। मेरे द्वारा कई बार कहने पर भी कि 17 मई को एग्जाम नहीं होगा, जो कि लॉजिकली भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इनको अभी 10 से 12 दिन लगेंगे डेट मिलने में ही, सुनवाई होने में ही, तो बिल्कुल संभव नहीं है 17 मई को एग्जाम। लेकिन आयोग के रवैये को देखते हुए इतने अविश्वास के कारण लोग इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं, आत्मसात नहीं कर पा रहे हैं कि 17 मई को एग्जाम नहीं होगा। अगर जो कर भी ले रहे हैं तो पढ़ाई नहीं हो पा रही है। अब मुझे यह समझ में आ गया कि आपकी पढ़ाई तभी संभव होगी जब तक कि आयोग खुद न कह दे कि हम 17 मई को एग्जाम नहीं लेंगे। इसी परिप्रेक्ष्य में कुछ लोग, कौशल सिंह जी हैं एक लोग, उनके नेतृत्व में अभी हमारी बात हुई उनसे, सुबह से पोस्ट काफ़ी आ रही थी कि आंदोलन होगा, कल होगा, परसों होगा। तो मैं व्यक्तिगत रूप से किसी से मिला नहीं हूँ, जानता नहीं हूँ, बात नहीं हुई है। मुझे कई लोगों ने नंबर भी दिया कि ये कौशल सिंह जी हैं, इनका नंबर है, बात हो जाए। मेरी बात हुई कौशल सिंह जी से अभी, तो उनके जो मुद्दे हैं बहुत ही स्पष्ट हैं और अच्छे मुद्दे लगे। उनका कहना, उनका भी यही कहना है कि भले हम लोग जानते हैं कि 17 मई को एग्ज़ाम नहीं करा सकता है, लेकिन इसके बावजूद स्टूडेंट्स की भलाई के लिए कि उनकी आगे के जो एग्ज़ाम यूपीएससी का एग्ज़ाम है और यूपीपीसीएस की ही जो तैयारी है वो अच्छे से हो पाए, चिंता में दिन और रात न कटे उनके, इसलिए आवश्यक है कि 2-3 दिन के अंदर यह घोषित करवा लिया जाए कि 17 मई को एग्ज़ाम नहीं होगा। इसके साथ ही उनके कुछ और मुद्दे हैं जो बहुत ही स्पष्ट हैं और बहुत ही सही हैं। आयोग की कार्यप्रणाली जो है गलत, जो पैनल उनका है जो गलत प्रश्न बनाता है, उत्तर गलत सेट करता है, बिना फिल्टर की आंसर की दे देते हैं, दोबारा जो आंसर की आती है वो भी फिल्टर्ड नहीं होती, उसमें भी गलती निकल आती है। तो उस पैनल को ही डिबार करने की बात कही, कही गई है इसमें। आप पढ़िए, पहले उनके डिमांड्स पढ़िए। ये 5 मई को 11 बजे लोगों से अपील है इनकी कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पहुंच करके आप एक एक व्यक्ति कम से कम 10-12 लोग जितने हो सके उतने लोगों को ले आइए साथ में, ये सबके भलाई की बात है, ठीक है। संघर्ष आंदोलन एवं घेराव आयोग का 5 मई 11 बजे, ठीक है। तो इनकी जो डिमांड है वो सर्वप्रथम विशेषज्ञ प्रश्न पैनल को डिवार किया जाए, जो कि विवाद की मुख्य जड़ है। विवाद यहीं से शुरू होता है, कोर्ट जाता ही मैटर इसीलिए है। दूसरा है कि पीसीएस मुख्य परीक्षा 2017 जो कि न्यायालय विवाद में है, उसके निपटान के बाद ही मुख्य परीक्षा का आयोजन किया जाए, लोगों को समय दिया जाए तैयारी का। तीसरा, पीसीएस 2018 का विज्ञापन जल्द से जल्द प्रकाशित किया जाए। भविष्य में जो भी निर्धारित तिथि हो, टाइम टेबल के अनुसार ही परीक्षा समय से कराई जाए। आरओ 2017 में विवादित प्रश्न को आयोग स्वतः संज्ञान में ले और उसको निपटान के पश्चात ही आंसर कुंजी जारी करे, ताकि फिर विवाद न उत्पन्न हो। और पीसीएस 2016 की जो परीक्षा परिणाम है उसको मई के तीसरे सप्ताह में परिणाम घोषित किया जाए, ठीक है। और 5 मई 11 बजे लोक सेवा आयोग का घेराव है, आंदोलन है, ठीक है ना। ये प्रतियोगी छात्र एक सतीश कुमार जी करके हैं, इनका जो है नंबर आप ले सकते हैं। और मुख्य नेतृत्वकर्ता श्री कौशल सिंह हैं, इनका भी नंबर है, आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में मेरी भी अपील है आप लोगों से, पहुंचने का कष्ट करें ताकि आप सभी को इस चिंता से निजात मिल सके, यह निश्चित हो सके कि 17 मई को एग्ज़ाम नहीं होगा। यह नोटिस बोर्ड पे चस्पा कर दे आयोग, ठीक है ना, इसलिए यह घेराव आवश्यक है। बड़े बदलाव की आवश्यकता है दोस्तों। ये सब आपके हितों से जुड़े हुए मुद्दे हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पहुंच के संघर्ष में अपना सहयोग दें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।